आज का जो क्लास है वो टाइप्स ऑफ टैक्स के बारे में है, यानी दो इंपॉर्टेंट जो टाइप है टैक्स के, एक है proportional tax और दूसरा है progressive tax. तो proportional tax से क्या मुराद है, यानी देखें the tax which its rate is fixed, वो टैक्स जिसका रेट फिक्स होता है, and the rate is not changed, और रेट चेंज नहीं होता, with the change in income of the people, लोगों का जो इनकम है वो चेंज होता है लेकिन जो टैक्स का जो रेट है वो चेंज नहीं होता, वो फिक्स होता है, वो कांस्टेंट होता है। तो इस तरह के जो टैक्स है इसको कहते हैं proportional tax. The tax which its rate is fixed and the rate is not changed with the change in the income of the people is called proportional tax. यहाँ पर एग्जाम्पल है, यानी इनकम है लोगों का, फॉर एग्जांपल एक शख्स है, इसका जो इनकम है वो सात मिलियन है, ये सालाना है, दूसरा है इसका दस मिलियन है और तीसरा है इसका पंद्रह मिलियन है। अब गवर्नमेंट इन सारे पे यानी <clears throat> एक किस्म का टैक्स लगाता है, यानी टैक्स रेट इन पर भी तीन परसेंट है, इन पर भी तीन परसेंट है और यानी इस जो पंद्रह मिलियन का <clears throat> जो इनकम है इस पर भी तीन परसेंट टैक्स है। यानी इनकम चेंज होता है यहाँ पर लोगों का, लेकिन जो टैक्स का जो रेट है वो चेंज नहीं होता। तो इस तरह के टैक्स जिनका यानी जिसका जो रेट होता है वो फिक्स होता है और इनकम में चेंज के साथ वो चेंज नहीं होता, रेट चेंज नहीं होता, तो इस टैक्स को कहते हैं proportional tax. Progressive progressive tax ये इसका अपोजिट है, यानी दी टैक्स वो tax which its rate is changed with the change in income of the people, वो टैक्स जिसका जो रेट होता है वो चेंज होता है जब लोगों के इनकम में चेंज आता है। <clears throat> When income increases, when income of the people increases, uh, tax rate increases, tax भी इंक्रीज होता है। एंड when income decrease, और जब इनकम में कमी आती है tax rate also decrease decreases, फिर टैक्स का जो रेट है वो भी कम किया जाता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर है इनकम है सेवन मिलियन, फिर है टेन मिलियन और फिर तीसरा शख्स है इसका पंद्रह मिलियन है। तो, तो जो टैक्स रेट है सेवन मिलियन पर, सेवन मिलियन जो शख्स है वो तीन परसेंट टैक्स पेमेंट करेगा, यानी ये एक एग्जांपल है। फिर जो चार मिलियन है वो चार परसेंट टैक्स पेमेंट करेगा और जो पंद्रह मिलियन है वो छः परसेंट। इस तरह जो बीस मिलियन है, जो पच्चीस है, तीस है, तो जो टैक्स का रेट है तीन चार छः सात दस बारह पंद्रह, तो इस तरह क्या होता है टैक्स रेट यानी ये भी चेंज होता है with the change of the income of the people. तो इस तरह के टैक्स को कहते हैं progressive tax.